ए, एक दो तीन चार। है एक दो तीन चार। क्या हल्का क्या होता भार, ऊपर नीचे दूर पास, जमा घटा गुणा और भाग।
अरे ठहरो, जरा समझ तो लें।
C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा चार की गणित की पाठ्यपुस्तक के एक पाठ पर आधारित कार्यक्रम तूतुन की रेल छूट गई।
रेडियो सुनने वाले सभी साथियों को मेरा नमस्कार।
और मेरा भी नमस्कार।
क्या हुआ आकृति? बच्चे अभी तक नहीं आए? काफ़ी समय हो गया है। वैसे तुमने समय तो ठीक से बता दिया था ना उन्हें?
हाँ हाँ अनंत, मैंने अच्छी तरह से बता दिया था कि दोपहर के तीन बजे आना है, लेकिन अभी तक आए नहीं, पता नहीं कहाँ रह गए बच्चे सभी।
अच्छा। हाँ हाँ। पता नहीं कहाँ। अरे लो आ गए।
अरे लो आ गए बच्चे, आ गए। नमस्ते नमस्ते बच्चों, आओ आओ बैठो बैठो, चलो अपनी अपनी जगह पर बैठ जाओ सब।
नमस्ते, आ जाओ आ जाओ।
कल जी
बच्चों, आज तुम बड़े खुश नज़र आ रहे हो हम्म?
हम पार्क में खेल रहे थे।
अरे वाह।
अच्छा, तो बहुत मस्ती की होगी तुमने पार्क में, हाँ है ना?
हाँ अच्छा ये बताओ तुम और कहाँ कहाँ मज़े करते हो?
हम्म,
झूले पर।
हम्म।
अच्छा और?
सहेली के घर पे।
हाँ?
मामा के यहाँ।
अरे वाह
स्कूल में।
अरे
क्या बात है बहुत बढ़िया। और ये बताओ नानी जी के घर कौन मज़े करता है? हम्म?
मैं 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 मैं
सभी करते हैं ना।
सब करते हैं?
गर्मियों की छुट्टियों में नानी के घर जाता हूँ।
अच्छा।
अच्छा।
मैं भी जाता हूँ और हम नानी के घर पे खूब शैतानी करते और उधर मामा जी भी होते हैं हमारे।
ओ हम्म हम्म।
और मेरी मामी भी होती है।
अच्छा।
अरे
अरे वाह। भाई वाह। अच्छा बच्चों पता है तुम्हारे जैसा ही एक प्यारा सा नन्ना मुन्ना नटखट सा बच्चा था जिसका नाम था तुतुन।
हम्म। क्या नाम था?
तुतुन।
हाँ तुतुन को भी अपनी नानी के घर जाना बहुत अच्छा लगता था तुम्हारी तरह।
हम्म। हाँ, और नानी के घर से वापस आने का उसका मन ही नहीं करता था।
मेरा भी मन नहीं करता आने का।
अच्छा।
मैं तो सर्दियों में जाता हूँ।
अच्छा।
अरे
अरे वाह! तो ठीक ऐसे ही तुतुन का मन नानी के घर बहुत लगता था बड़े मज़े आते थे उसे वहाँ। एक बार गर्मी की छुट्टियों में तुतुन नानी के घर गया तो छुट्टियाँ खत्म होने पर तुतुन की मम्मी ने तुतुन से कहा
अरे अरे बेटा तुतुन कहाँ हो? चलो जल्दी से अपना सामान बांधो। हाँ भाई रेलगाड़ी आने वाली है साढ़े पाँच बजे, छूट जाएगी। कहाँ हो तुतुन?
<laughs> और पता है बच्चों साढ़े पाँच बजे का मतलब क्या होता है?
हम्म, क्या होता है? हाँ
सोचो सोचो।
अरे मैं बताता हूँ। साढ़े पाँच यानी पाँच बजकर तीस मिनट। क्या?
पाँच बजकर तीस मिनट।
शाबाश।
बिल्कुल सही कहा। और फिर पता है क्या हुआ? जाने की बात सुनकर तुतुन बहुत उदास हो गया और सोचने लगा।
ओहो हम कितनी जल्दी वापस जा रहे हैं। काश हमारी रेलगाड़ी छूट जाए छूट जाए।
पर अब क्या हो सकता था? तुतुन को तो जाना था। तो तुतुन अपने मम्मी पापा के साथ पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर ही रेलवे स्टेशन पहुँच गया। तब तुतुन के पापा बोले
अरे भाई तुतुन जल्दी करो। अरे सवा पाँच बज गए बेटा कहीं ट्रेन छूट ना जाए। हाँ।
और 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 सुनो सुनो आगे सुनो। ट्रेन छूटने की बात पर तुतुन बहुत खुश हो गया और फिर पता है क्या सोचने लगा?
<laughs> लगता है लगता है हमारी ट्रेन छूट गई। <laughs> अरे मज़ा आ गया मज़ा आ गया। हमारी ट्रेन छूट गई हमारी ट्रेन छूट गई। अब मैं और भी देर तक नानी के घर रह सकता हूँ। हाँ।
तो बच्चों बताओ क्या तुतुन की ट्रेन निकल गई थी? हाँ?
नहीं क्योंकि ट्रेन तो साढ़े पाँच बजे निकलनी थी ना।
हम्म।
अभी सवा पाँच ही तो बजे थे।
हाँ बिल्कुल सही तुमने बताया ईशान। अब ये बताओ साढ़े पाँच का क्या मतलब हुआ?
पाँच बजकर तीस मिनट।
शाबाश।
हम्म और सवा पाँच बजे का मतलब क्या हुआ?
पाँच बजकर पंद्रह मिनट।
बिल्कुल ठीक बताया।
बिल्कुल सही। इसी बात पर हो जाए ताली। हाँ। पर बच्चों तुतुन को ये पता ही नहीं था। वो तो खुश हो रहा था कि उसकी ट्रेन छूट गई। <laughs>
और तब तुतुन के पापा ने तुतुन को बताया।
अरे बेटा अभी ट्रेन को आने में पंद्रह मिनट बाकी हैं। ट्रेन पाँच तीस पर आएगी। अभी तो पाँच पंद्रह ही है।
अब तो तुतुन दुखी हो गया होगा।
हम्म।
उसे तो जाना होगा।
अब तो उसे जाना ही पड़ेगा।
अरे नहीं बाबा सुनो तो सही। ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ।
हाँ क्योंकि ट्रेन तो आई ही नहीं। हाँ उन लोगों को बहुत देर तक वहीं इंतज़ार करना पड़ा।
अरे ये कैसे हुआ?
यही पूछने तो तुतुन के पापा स्टेशन मास्टर के पास जा पहुँचे और बोले स्टेशन मास्टर साहब ये ट्रेन क्यों नहीं आई अभी तक? हम बहुत परेशान हैं। अब देखो हमारे टिकट पर तो पाँच तीस लिखा है।
तो स्टेशन मास्टर ने क्या कहा?
स्टेशन मास्टर ने कहा <laughs> सर पाँच तीस का मतलब है सुबह के पाँच तीस। असल में आपकी गाड़ी सुबह पाँच बजकर तीस मिनट पर चली गई। क्या?
<laughs>
सर देखिए रेलवे में शाम के पाँच तीस को सत्रह तीस कहा जाता है यानी सत्रह घंटे तीस मिनट। क्या मतलब?
सत्रह घंटे तीस मिनट।
शाबाश।
सत्रह घंटे तीस मिनट। काफ़ी अजीब सा लग रहा है।
हाँ हाँ तुम्हारी ही तरह तुतुन को भी सत्रह घंटे तीस मिनट सुनकर ना अजीब लग रहा था।
हाँ।
पर ऐसा क्यों कहते हैं दीदी?
ऐसा इसलिए कहते हैं बच्चों क्योंकि रेलवे में बारह नहीं चौबीस घंटे की घड़ी का प्रयोग होता है।
हाँ बारह घंटे की घड़ी में एक ही समय दो बार आता है।
हम्म
इसलिए हमें उसके साथ सुबह दोपहर शाम रात ये सब लगाना पड़ता है।
हम्म
आ, जैसे सुबह के नौ बजे
और रात के नौ बजे?
सुबह के पाँच बजे और
और शाम के?
शाम के पाँच बजे।
शाबाश।
हाँ।
अच्छा सुबह के ग्यारह बजे?
रात के ग्यारह
शाम के ग्यारह बजे नहीं बेटा रात के ग्यारह बजे। बजाओ ताली इसी बात पर।
तो Tutun की रेल छूट गई थी ना?
हम्म।
तो तुमको तो बड़ा मज़ा आ गया होगा।
हाँ बच्चों बहुत मज़ा आया था। लेकिन अब तुतुन ने 24 घंटे की घड़ी में समय देखना सीख लिया था।
हाँ और पता है 24 घंटे की घड़ी में जब दोपहर के 12 बजे के बाद एक बजता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं तेरह घंटे।
क्या कहते हैं?
तेरह घंटे।
हाँ यानी 12 घंटे में एक घंटा और जोड़ दिया तो हो गए कितने घंटे? तेरह घंटे। शाबाश। अच्छा गुड़िया तुम मेरी घड़ी देखकर बताओ कि इस वक्त कितने बजे हैं?
हम्म हम्म, चार बजे हैं।
चार बजे हैं बिल्कुल सही। और शाम होने को है है ना?
हम्म,
तो इसका मतलब क्या हुआ?
शाम के चार बजे हैं।
शाबाश गुड़िया बजाओ इसी बात पर ताली।
हाँ तो अब ये बताओ 24 घंटे की घड़ी के हिसाब से क्या समय हुआ?
बताओ बताओ।
बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सोलह
हम्म हम्म बताओ।
हाँ हाँ।
सोलह बजे हैं।
सोलह बजे हैं नहीं सोलह घंटे हैं।
सोलह घंटे हैं।
<laughs> बिल्कुल ठीक कहा तुमने। अच्छा बताओ बच्चों बारह घंटे की घड़ी में शाम के छह बजे हों तो चौबीस घंटे की घड़ी के हिसाब से क्या समय होगा?
बारह तेरह
हम्म।
चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह।
पंद्रह सोलह सत्रह अठारह। अठारह घंटे।
शाबाश बिल्कुल सही कहा तुमने अट्ठारह घंटे।
तो अब ये बताओ शाम के छह तीस हो तो?
अठारह घंटे तीस मिनट।
वेरी गुड
और शाम के सात बजे? हाँ हाँ सोचो सोचो।
उन्नीस।
हाँ उन्नीस घंटे।
अरे वाह शाबाश बड़े होशियार बच्चे हैं। वैसे एक बात है तुतुन भी तुम्हारी तरह बहुत होशियार हो गया था।
हम्म।
<laughs> तो इस तरह हुई कहानी खत्म।
खत्म।
बजाओ ताली।
अब हम आपको देंगे घर पर करने के लिए सवाल। दे हाँ?
हाँ हाँ।
आज हम आप सबको एक नहीं दो सवाल देंगे।
हाँ।
सवाल नंबर एक।
रात के 12 बजे 24 घंटे के घड़ी के हिसाब से क्या समय होगा?
दूसरा सवाल ये है कि सवा चार बजे का और साढ़े चार बजे का क्या मतलब होता है?
हाँ बच्चों, सवाल एक बार फिर जरा ध्यान से सुनिए। रात के 12 बजे 24 घंटे के घड़ी के हिसाब से क्या समय होगा?
और दूसरा सवाल ये है कि सवा चार बजे का और साढ़े चार बजे का क्या मतलब होता है?
तो बच्चों, तुम सबको सवाल समझ में आ गए?
हाँ
तो ठीक है, कल हम मिलेंगे ठीक दो बजे।
दो बजे?
मैं कल दो बजे नहीं आऊँगा।
क्यों क्यों?
अरे क्यों? ऐसा क्यों?
मैं कल चौदह घंटे पर आऊँगा।
<laughs> बहुत शैतान है बच्चे हाँ।
अरे अरे शैतान भैया को बुद्धू बनाता है,
हाँ। तो ठीक है बच्चों।
कल हम मिलते हैं चौदह घंटे पर।
चौदह घंटे पर।
बाय बाय बच्चों बाय।
Bye bye.
Tutun की रेल छूट गई। अभी आप सुन रहे थे ये कार्यक्रम। कलाकार प्रवीण शर्मा, श्वेता और बच्चे। ध्वनियांकन बटीलैंग लिंगदोह। निर्माण सहयोग मयंक थपलियाल। आलेख, निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.